राजनांदगांव जिले के खैरागढ़ विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव के लिए आज मतदान चल रहा है। तेज धूप और भीषण गर्मी के बावजूद इस विधानसभा क्षेत्र के मतदाताओं में मताधिकार के इस्तेमाल को लेकर उत्साह नजर आ रहा है। मतदान केंद्रों के बाहर बड़ी संख्या में मतदाता कतारों में लगकर अपनी पारी का इंतजार करते दिखे। मतदाताओं ने कहा, अच्छा जनप्रतिनिधि चुनने के लिए वोट डालना बेहद जरूरी है। उन्होंने अन्य मतदाताओं को भी मतदान के प्रति अपने कर्तव्यों को लेकर जागरूक किया।
और मैं ऐसे प्रत्याशी चुने हैं जो गाँव के या अपने विधानसभा के विकास कर सके, ऐसे आदमी चयन करें।
अब बाकी मन ला का बोलू मतदाता मन ला?
बाकी मतदाता मतलब ये कहें कि वो आए सब मतदान करें।
सेकेंड बार है जिसमें मैं अच्छे सरकार की चुनाव करना चाहती हूँ ताकि वो हमारे गाँव का साथ में हमारे पूरे ज़िले का अच्छे से विकास कर सके। और साथ में सभी को मैं अपील करती हूँ को कि सभी को एक मतदान अपने आप देना चाहिए जिसमें वो अच्छे सरकार की चुनाव करे ताकि गाँव का विकास होने के साथ साथ हमारा भविष्य जैसे कि शिक्षा स्टडी अगर अच्छा सरकार बनता है तो स्टडी में भी वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।
मत, मतदान करने से हमको बहुत अच्छा लगा। बाकी लोग भी बैठे हैं यहीं मतदान करने के लिए और जो बचे वो भी आके मतदान करें और जो भी विधायक बनेगा वो अपने गाँव का विकास करे एरिया का।
और आज के इस उपचुनाव के कांग्रेस प्रत्याशी यशोदा नीलांबर ने देवारी भाटा स्थित मतदान केंद्र में अपना मतदान किया, तो वहीं भाजपा प्रत्याशी कोमल जंघेल ने घिरघोली में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। इस उपचुनाव के लिए शाम पांच बजे तक वोट डाले जाने हैं। संवेदनशील और अति संवेदनशील मतदान केंद्रों के साथ ही स्ट्रांग रूम में भी सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। इस सीट के लिए मतों की गणना 16 अप्रैल को होगी और इसी दिन शाम तक परिणाम भी जारी कर दिए जाएंगे।